बिट्टू आज तेरा स्कूल का रिजल्ट आने वाला है जा स्कूल जा और जल्दी रिजल्ट लेके आ हाँ हाँ आज मुझे रिजल्ट मिलेगा मैं पूरे स्कूल में टॉप आऊंगा टॉप टॉप हर साल फेल हो जाता है घर आकर कहता है पापा मैं फेल हो गया बेटा अगर इस साल फेल हुआ तू इस घर में कदम मत रखना कदम कदम मतलब मतलब समझाओ तुछे बेटा अगर तू इस साल फेल हो गया तू घर में अपने पैर मत रखना पैर पैर अपने पैर मत रखना समझ गया जा इस्कूल जा जल्दी जा और रिजल्ट ले गया जा हाँ जाता हूँ भाई तू पूरे स्कूल में टॉप आएगा और मैं क्लास में टॉप आउँगा चल चल रिजल्ट लेके आते हैं चल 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 ओई स्कूल चलो आज रिजल्ट मिलने वाला है आई-अ-चाचा जी क्या हुआ रहा है अचानक मेरे पेठ मेंदर्द हो रहा है मेरा बेटा ओफिस कया है बेटा तु मेरे बेटे को फॉन करके ऑफिस से बुला देगा या बोल तेरे बापके पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है, जल्दी घर आ, फॉन कर, फॉन कर जड़ा, अरे हाँ, क्यों नहीं, पडोसी पडोसी के काम नहीं आएगा, तो कौन आएगा, मैं आपके बेटे को कॉल कर देता हूँ, आजाओ, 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 चाचा जी, बिस्तर में लेट जाओ, बिट्टु के हाँ, हाँ, जल्दी आजाओ, अरे ओफिस का काम बाद में कर लेना, जल्दी घर आओ, हाँ, अच्छा ठीक है, मैं डॉक्टर को बुला दू, हाँ, कॉल करके बुला दू, अच्छा ठीक है, मैं डॉक्टर को कॉल करके बुला देता हूँ, आप जल्दी घर आजाओ, चाच पेड़ दर्द, कभी कमर दर्द, कभी सर दर्द, ये बुड़ापा आता ही क्यों है, हेलो, डॉक्टर, जल्दी मेरे घर आजाओ, मेरे पडोस के चाचा जी है, उनके पेट में दर्द हो रहा है, जल्दी घर आओ, हाँ, मेरे घर, चाचा जी मेरे घर में आये है, जल्दी हाँ हाँ ठीक है जल्दी आओ चाचा जी डॉक्टर आ रहे हैं आया बहुत तेज दर्द हो रहा है यह बुड़ापा आता क्यूं होगा ओ हो हो इतना दर्द यह बुड़ापे में ही होता है ऐसा दर्द ओ है अरे बिट्टू और बबलू आ गए बिट्टू बबलू रहे हो आपने ही तो कहा था अगर तू फेल हो गया तो घर में कदम मत रखना पैर पैर मत रखना तो मैं घुटनों से चलके आ रहा हूं घुटनों से है ना भाई हाँ आज के बाद हम दोनों घर में पैर नहीं रखेंगे घुटनों से चलेंगे घुटनों से मतलब तुम द एखूल क्या, मैं तो कह रहा हूँ, पूरी दुनिया टॉप कर देंगे हम, पूरी दुनिया, भाई तु, मैं भी पूरी दुनिया टॉप करूँगा, बिट्टु की मा, मार दे मुझे, मार दे, मैंने इन दोनों से कहा, अगर इस साल फेल हो जाओगे, घर में पैर मत रखना, कदम मत रखना, इतने तेज, घुटनों से चल के आ रहे हैं, वा, क्या खाके पैदा किया तुने इनको, पागल कर दिया मुझे इन दोनोंने, पापा, वे, वे, मत करो, मैं आपको एक कहवत सुनाता हूँ, आज करे, जो वो कल करो, कल करना है वो परसो, इतनी जल्दी क्या है, अभी तो पड़े हैं, बरसो, अरे चुप, अरे, पेट दर्द हो रहा है, आज, अज, अज, मर गया, कहा है डॉक्तर, अरे, डॉक्तर को बुलाओ, अपने बातों में लग गए, कोई अपना नहीं होता, सब अपने बारे में सोचते हैं, एक बुढधा पड़ा है, उसके को अज, चिंता नहीं है, कोई कहरा पास हो गया, कोई कहरा फेल हो गया, यहाँ मेरा हाठ फेल होने वाला है, उसको नहीं देख रहे हैं, यह, मर गया, अरे, चुप, आतो रहा है डॉक्तर, बुला तो दिया, क्या करू अब, तर्द हो रहा है, तो थोड़ा सेहन करो, डॉक्त चाय पीके, आपका दिमाग ज्यादा गरम हो जाएगा, मैं कोल्डरिंग ले याओं, कोल्डरिंग, बहर से दुकान से कोल्डरिंग, ठंडी ठंडी वाली, उससे दिमाग ठंडा हो जाएगा, जहर ले आजा, जहर, मार दे मुझे, जहर खिला के, बहुत अच्छा काम करके आय है, कौन हो गया बिमार, इनका इलाज करना है, ये हमारे पडोस के चाचा जी है, इनके पेट में दर्द हो रहा है, जड़ा देखो क्या हुआ, क्या करूँ, ताओ जी, आब दो-चार मिनट रुको, मैं पांदस घंटे सो जाता हूँ, फिर इलाज करता हूँ, आते आते ठक गया, क्या करे ठकाँ ऐसी ही चीज है, अहां, पेट में दर्द हो रहा है, और ये आराम से सौ रहा है, कैसा डॉक्टर बुला दिया तूने, अहां, मेरे बेटे को बुला दे, तू ये डॉक्टर को रहने दे, तू अपने जैसा डॉक्टर अपने पास रख, आह, ये-ई- क्या किया बात करने का तमीज नहीं है मुझे नहीं करना है इलाज मैं जा रहा हूँ एक बात बता दूँ जिस घर में इज़द नहीं होती है उस घर में एक मिनट नहीं रुकना चाहिए डॉक्टर मुझे घर में रुकना चाहिए या फिर मैं चले जाओं तू क्यों जाएगा क्योंकि इस घर में मेरी भी कोई इज़त नहीं है मतलब तेरी मेरी हालत एक सी है हाँ तुझे देखकर लगता है तू बड़ा होकर मेरे जैसा डॉक्टर बनेगा हाँ हाँ मुझे भी लगता है मैं तो हमेशा पापा से कहता हूँ मैं बड़ा होकर कुछ ना कुछ बड़ा करूँगा बेटा ये बता तुझे सबसे अच्छा क्या लगता है मुझे गेम खेलना बहुत पसंद है गेम खेलना इनका दर्द बहुत तेज हो जाएगा लेकिन दूसरा इंजेक्शन ऐसा है जिसको लगाने के बाद इनका दर्द ठीक हो जाएगा तू बताएगा इसमें से कौन सा इंजेक्शन लगाऊं अगर दर्द तेज होने का इंजेक्शन लग गया तो तू हार गया अगर दर्द ठीक होने का injection लग गया तो तू जित गया तो बता कौन सा injection लगाऊं ये या फिर ये मज़ा आएगा देखते हैं कौन जीतता है कौन हारता है चल चल बता बता जल्दी ये वाला अच्छा ये वाला हाँ अभी लगाता हूँ ए बुड़ो मुड़ मुड़ थोड़ा मुड़ अरे मुड़ कैसा injection लगा दिया बहुत ज्यादा दर्द होने लग गया मेरे बेटे को बुला दो मेरे बेटे को बुला बहुत तेज दर्द हो रहा है अरे इसको दर्द तेज होने लग गया मैं तो गेम जीत गया कौन सा injection लगा दिया हाँ चाचा ये चाचा चाचा को क्या हुआ ज्यादा तेज दर्द होने की वजह से ये मर गई क्या मर गई तू इलाज करने आया था या मारने चाचा ये किलना हो बुला लेना अरे हट पापा पापा मेरे पापा को क्या हुआ पापा पापा तुमने डोक्तर को बुलाया नहीं क्या हाँ डोक्तर को बुलाया था लेकिन डोक्तर और मैंने गेम खेला गेम बहुत मजा आया लेकिन ये मर गई तू चुप चुप पापा झाल झाल